नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने ही YouTube channel Akshit astro master में। मेरे तुला राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? तुला राशि के अलावा तुला लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार अगस्त माह में यश, पद, प्रतिष्ठा सब कुछ मिलेगा। ब्रह्मांड के महत्वपूर्ण ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य की आप पर पूर्ण कृपा बनी हुई है। सूर्य की शुभता हर मोर्चे पर सफलता प्रदान करेगी, आपका दबदबा बढ़ेगा। अगस्त माह में अकेला सूर्य ही काफी है आपका बेड़ा पार लगाने के लिए। 17 अगस्त तक सूर्य आपकी राशि के कर्म स्थान पर संचार करेगा। कर्म भाव कुंडली का सब भावों में से शुभ और महत्वपूर्ण भाव है। ऐसा समझे यह भाव राजा महाराजाओं का सिंहासन है। सूर्य जब इस भाव पर संचार करता है तो एक प्रकार से सूर्य अपने सिंहासन पर विराजमान है। सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता, आरोग्य कारक और जीवन शक्ति प्रदान करने वाला सूर्य जब आपके सहयोग में खड़ा है तो किस प्रकार की चिंता। यह सूर्य आपके रोब और रुतबे में वृद्धि कर समाज के महत्वपूर्ण और प्रभावशाली लोगों की श्रेणी में ला खड़ा करेगा। कार्य क्षेत्र में सब आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। खासकर नौकरी पेशा दोस्तों के अपने से वरिष्ठ अधिकारियों तथा उच्च अधिकारी वर्ग से मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे, वह भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। दोस्तों, 17 अगस्त तक आपकी तरक्की और सफलता से चिढ़ने वाले तथा विरोधाभास रखने वाले आपके विरुद्ध षड्यंत्र रचने तथा आपकी टांग खींचने के लिए पूरी ओर प्रयत्न करेंगे। आपकी उन्नति उन्हें पचेगी नहीं, क्योंकि कर्म भाव पर गोचरस्थ सूर्य का वक्री शनि के साथ दृष्टि संबंध बन रहा है। इसके अलावा मंगल भी नीच दृष्टि से देख रहा है। मंगल की दृष्टि 10 अगस्त तक पड़ेगी, इसलिए कार्य क्षेत्र में सतर्क भी बने रहें। वैसे विरोधी आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि गुरु की सूर्य पर उच्च दृष्टि पड़ रही है। यह उच्च दृष्टि सूर्य के बल में वृद्धि कर रही है। मुश्किल समय में दैव्य शक्ति प्राप्त होगी। कर्म भाव पर जब सूर्य को गुरु का साथ मिल जाए तो सोने पर सुहागे जैसा है।
रोजगार की तलाश कर रहे दोस्त अगस्त माह में प्रयासरत रहे। कर्म भाव की मजबूत स्थिति से आपके प्रयासों को रंग लगेंगे। पिता के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी। सरकारी काम काजों के लिए पूर्ण माह सूर्य की आप पर कृपया बनी रहेगी। अगस्त माह में गोचरवश सूर्य से पहले शुक्र और मंगल का राशि परिवर्तन है। सबसे पहले राशि स्वामी शुक्र का राशि परिवर्तन है। बात करें शुक्र की तो 7 अगस्त तक शुक्र नवम भाव भाग्य भाव पर संचार करेगा। भाग्य भाव पर शुक्र का संचार अत्यधिक उत्तम है, भाग्य में वृद्धि करने वाला है। स्वास्थ्य भी उत्तम बना रहेगा। शुक्र की यह स्थिति भाग्य के साथ साथ धन, सुख और समृद्धि सब कुछ प्रदान करेगी। दोस्तों, राशि स्वामी की शुभता और भाग्य की प्रबलता से आपके विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक देखने को मिलेगी। स्त्री पक्ष के माध्यम से भाग्य में वृद्धि के अवसर पैदा होंगे। 7 अगस्त को शुक्र राशि परिवर्तन कर कर्म भाव में प्रवेश कर जाएगा। शुक्र का सूर्य के साथ युति योग बनेगा। इस समय कार्य क्षेत्र में स्त्री पक्ष के साथ विवादों और लड़ाई झगड़े से दूरी बनाकर रखें। जब तक शुक्र के साथ सूर्य का युति योग रहेगा, शुक्र की स्थिति कुछ कमजोर रहेगी। 17 अगस्त के बाद शुक्र के बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। शुक्र के बाद राशि परिवर्तन है मंगल का। 10 अगस्त तक मंगल सप्तम भाव पर संचार करेगा। सप्तम भाव से ऊर्जा कारक मंगल की आपकी राशि पर दृष्टि पड़ेगी। यह दृष्टि जोश और ऊर्जा शक्ति में वृद्धि करेगी। ऊर्जा की अधिकता क्रोध और अहम का भाव भी पैदा करेगी। कार्य व्यापार में तो आपको जोश एवं ऊर्जा शक्ति का लाभ मिलेगा, परंतु दाम्पत्य जीवन में क्रोध के वशीभूत होकर पति पत्नी में मतभेद जैसी स्थिति पैदा हो सकती है। मंगल का राहु के साथ युति योग एक करेला तो दूसरा नीम चढ़े जैसा कार्य करेगा। इस युति योग से अंगारक योग का निर्माण हो रहा है। जीवन साथी के साथ पहले से कोई मतभेद है तो इस समय वह मतभेद और गहरा सकते हैं। इस अंगारक योग के परिणाम स्वरूप आपकी वाणी भी अंगारे उगल सकती है। दोस्तों, 10 अगस्त को मंगल राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएगा तथा अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएगा। क्रोध में कमी आएगी, परंतु वाणी में कठोरता अभी बनी रहेगी। वाणी पर नियंत्रण रखें। अष्टम भाव पर मंगल के मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। अकस्मात धन लाभ के अवसर पैदा होंगे, परंतु चोर, चोट और दुर्घटना के प्रति सतर्क रहें। जल्दबाजी और आवेश में आकर कोई कार्य ना करें। अगस्त माह में तीसरा राशि परिवर्तन है प्रतापी सूर्य का। 17 अगस्त तक सूर्य का कर्म स्थान पर संचार आपको कर्म प्रधान बनाएगा। आप भाग्य से आगे कर्म को रखेंगे। मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। समाज में पिता का भी गौरव बढ़ेगा। 17 अगस्त को सूर्य राशि परिवर्तन कर एकादश भाव अपने भाव में प्रवेश कर जाएगा।
एकादश भाव आय एवं लाभ से संबंधित कुंडली का बहुत महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव को लाभ भाव के नाम से भी जाना जाता है। लाभ भाव पर सूर्य का संचार हर प्रकार से लाभप्रद है। विभिन्न प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे। सरकार और पिता के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। आपकी राशि के लिए लाभ भाव सूर्य का अपना भाव है। यह स्थिति सूर्य को और अधिक शक्तिशाली बनाएगी। किसी भी कार्य में हाथ डालेंगे, लाभ की संभावनाएं अधिक बनेगी। दोस्तों, लाभ भाव पर सूर्य का भाग्य भाव के स्वामी बुध के साथ युति योग बौद्धिक क्षमता, मान सम्मान और धन में वृद्धि कारक है। कोई नया कार्य व्यापार शुरू करने या पुराने व्यापार में नया निवेश करने के लिए समय की शुभता उन्नति के अवसर प्रदान कर रही है। हर प्रकार से परिस्थितियां आपके पक्ष में है। व्यापार कारक बुध और सरकार कारक सूर्य का लाभ स्थान पर युति योग व्यापारी दोस्तों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद है। सरकारी नीतियों से व्यापार में लाभ होगा। व्यापार के रास्ते आने वाले गतिरोध सरकारी दखल से दूर होते दिखाई देंगे। सरकारी सहयोग से व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। व्यापारी दोस्तों की पांचों नहीं दसों उंगलियां घी में रहेंगी। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा हुआ कोई कार्य करना है तो इस समय करना लाभप्रद साबित होगा। इस समय मित्रों पर भी आपका वर्चस्व बढ़ेगा। 21 अगस्त तक भाग्य भाव के स्वामी बुध का भी लाभ भाव पर संचार अत्यधिक लाभप्रद है। बुद्धि, वाणी और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ करवाने वाला है। विदेशी स्रोतों से भी आय और लाभ में वृद्धि होगी। विदेश से जुड़े या जुड़ने की इच्छा वाले दोस्तों के लिए बुध की यह स्थिति बहुत उत्तम है। आय एवं लाभ में वृद्धि के लिए भाग्य का सहयोग मिल रहा है। बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों के लिए बुध की यह स्थिति विशेष रूप से लाभप्रद है। दोस्तों, 21 अगस्त को बुध भी राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएगा तथा द्वादश भाव अपने ही भाव में प्रवेश कर जाएगा। अपने भाव पर गोचरस्थ बुध के सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। भाग्य के सहयोग से विदेश से तार जुड़ेंगे। अपने कार्य व्यापार का विस्तार विदेश तक करने के इच्छुक दोस्तों को बुध का पूर्ण सहयोग प्राप्त हो रहा है। विदेश जाने के इच्छुक वह दोस्त जो वीजा की प्रक्रिया में है, उनके लिए समय उत्तम बना हुआ है। चतुर्थ भाव पर गोचरस्थ वक्री शनि भी घर, मां, मातृभूमि से दूर विदेश यात्रा के प्रबल योग बना रहा है। उधर लाभ स्थान पर अकेला सूर्य हर कार्य में विजयी बनाएगा। मास के अंत में आय एवं लाभ भाव की मजबूत स्थिति के साथ आप सितंबर माह में प्रवेश करेंगे। आगे की चर्चा हम सितंबर माह के राशिफल में करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।